Hi guys, welcome on my channel maths with Aarna. Class nine number system हम कर रहे हैं और ये उसका लास्ट टॉपिक है simplification. These are the question from R S Agarwal. तो अगर आप एन सी ई आर टी और आर एस अग्रवाल के सॉल्यूशंस चाहते हैं क्लास नाइन के, तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। आइए अपना क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन में जैसे हमारा सॉल्यूशन है, हम अपना सॉल्यूशन करते हैं। तो देखो मैं क्वेश्चन को नोट डाउन कर लेती हूँ। माइनस का eighty one upon sixteen into three by four twenty five by nine minus three by two divided by five by two into minus three. ये है देखो, तो यहाँ पे हमारी सारी पावर्स क्या है, नेगेटिव है। नेगेटिव का मतलब होता है इनवर्स, ठीक है। इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, एक मैं आपको करके दिखा देती हूँ। Eighty one upon minus sixteen minus one की पावर थ्री बाय फोर, इसको ऐसे लिख सकते हैं। इस माइनस वन का मतलब होता है इनवर्स, यानी कि अंदर वाले का रेसिप्रोकल। तो पावर क्या हो जाती है, पॉजिटिव। तो फर्स्ट हम जो भी स्टेप करेंगे वो ये करेंगे, जो भी हमारी नेगेटिव पावर है सबको इन्वर्स कर देंगे और पॉजिटिव चेंज कर लेंगे। तो देखो ये बनेगा आपका sixteen by eighty one, power बनेगी थ्री बाय फोर, ठीक है, इंटू ये आपका आएगा nine by twenty five, power बनेगी थ्री बाय टू डिवाइडेड ये आएगी आपकी power two by five three, ठीक है। हमने सिर्फ क्या किया, पावर को पॉजिटिव बनाया है, यानी कि मैंने कोई साइन कुछ चेंज नहीं किया, सिर्फ जो मेरी नेगेटिव पावर थी उसको इन्वर्स कर दिया। सेकेंड स्टेप simplification में आप करोगे, जो भी आपको प्राइम नंबर नहीं दिख रहा है उसको प्राइम नंबर में ब्रेक कर दोगे। ब्रेक कैसे करेंगे, देखो यहाँ पे जो वन बाय फोर है, यानी कि नीचे जो डिनोमिनेटर में नंबर है वो फोर है, इसको हम फोर में ब्रेक करेंगे, यानी कि टू टू ज़ा फोर, टू ज़ा एट, टू ज़ा सिक्सटीन। अगर यहाँ पे टू होता तो मैं इसको लिखती फोर फोर ज़ा सिक्सटीन और इसको लिखती नाइन नाइन ज़ा एट्टी वन, लेकिन यहाँ पे फोर है तो मैं इसको थ्री में ब्रेक कर दूंगी, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, थ्री ज़ा एट्टी वन। सिर्फ मैंने क्या किया, ब्रेक किया। ऐसे यहाँ पे देखो टू है तो हम नाइन को लिखेंगे थ्री थ्री ज़ा नाइन और ट्वेंटी फाइव को लिखेंगे फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव की power three by two divided by, ये तो हमारा प्राइम नंबर ही है, इसको ऐसे ही रहने दो। उसके बाद देखो हम पावर को एक्यूमुलेट करते हैं। एक्यूमुलेट करना मतलब टू की पावर फोर और नीचे थ्री की पावर फोर, यानी कि टू बाय थ्री की पावर फोर और उसकी भी पावर क्या होगी, three by four into three by five की पावर टू, उसकी भी पावर क्या होगी, three by two divided by two by, तो प्राइम नंबर है ही, इसको ऐसे ही छोड़ो, ठीक है।
नेक्स्ट इसको हम, हमें, हमने अभी लोज पढ़े थे, ए की पावर एम की पावर एन होती है हमारी ए की पावर एम इंटू एन, यानी कि टू की power three four into three by four multiply three by five की power two into three by two divided by two की पावर फाइव की पावर थ्री। फोर से फोर कट गया, टू की पावर थ्री की पावर थ्री इंटू टू से टू कट गया, थ्री बाय फाइव की power three divided by two by five की पावर थ्री। अब हम क्या करेंगे, हम पहले अब हम अपना कैलकुलेशन कर लेंगे। तो ये हमारा टू की पावर थ्री ऐसे ही रहने दो इंटू, देखो इसको ऐसे ही रहने दो, इस डिवाइड मल्टी, जब हम डिवाइड को मल्टीप्लाई में चेंज करते हैं तो हमारा पीछे वाला नंबर रेसिप्रोकल हो जाता है। जब हम डिवीज़न को मल्टीप्लाई में चेंज करते हैं तो जो पीछे वाली फ्रैक्शन होती है हमारी, वो हमारी रेसिप्रोकल हो जाती है। मैंने रेसिप्रोकल कर दिया, टू की पावर थ्री की पावर थ्री। अगर चेंज करना चाहो तो इनकी पावर को खोल दो, ये एट हो जाएगा, ये ट्वेंटी सेवन हो जाएगा, मल्टीप्लाई ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी सेवन और ये हो जाएगा आपका वन टू फाइव, ये आपका हो जाएगा वन टू फाइव, फाइव की पावर थ्री और ये हो जाएगा एट, यानी कि एट एट वन जा एट, ट्वेंटी सेवन वन जा twenty seven, one two five one जा वन टू फाइव। आंसर क्या आया वन। ये आपका simplification था। ऐसे ही अच्छे क्वेश्चंस के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.